24 के रण में ज्यादातर राज्यों में चुनाव संपन्न हो चुका है और इन राज्यों में छत्तीसगढ़ का नाम भी शामिल है, जहां तीन चरणों में चुनाव संपन्न हुआ, जिसके बाद प्रदेश की 11 सीटों पर दावों का दौर जारी है। और आज बात करेंगे प्रदेश की राजधानी रायपुर की, कि क्या है रायपुर का माहौल, ये चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको रिपोर्ट दिखाते हैं।
लोकसभा चुनाव के रिजल्ट आने में अब वक्त कम ही बचा है और उससे पहले सभी राजनीतिक दलों की तरफ से तमाम तरह के दावे और वादे देखने को मिल रहे हैं। खास तौर पर दोनों ही मुख्य राजनीतिक दल कांग्रेस और बीजेपी अपनी जीत को लेकर आश्वस्त नजर आ रहे हैं। और बात अगर रायपुर लोकसभा सीट की करें तो यहाँ भी जीत को लेकर दावे जारी हैं। बीजेपी ने यहाँ से कद्दावर नेता और रायपुर दक्षिण से सांसद बृजमोहन अग्रवाल को चुनावी मैदान में उतारा है, तो वहीं कांग्रेस की तरफ से Vikas Upadhyay उनको चुनौती दे रहे हैं। जनता 24 के रण में किसका साथ देगी ये तो 4 जून को ही साफ होगा, लेकिन उससे पहले कांग्रेस बीजेपी अपनी अपनी जीत को लेकर दावे कर रहे हैं।
बन रही है। छत्तीसगढ़ की ग्यारह सीटों में अधिसंख्यक में कांग्रेस की सरकार बन रही है। सभी चरणों के मतदान में जनता का रुझान स्पष्ट तौर पर कांग्रेस के पक्ष में था। देश में जो छह चरण के मतदान हुए हैं उसमें भी कांग्रेस पार्टी के पक्ष में, इंडिया गठबंधन के पक्ष में रुझान था और आखिरी चरण में भी जनता नरेंद्र मोदी की विदाई के लिए, नरेंद्र मोदी के कुशासन से मुक्ति के लिए मतदान करेगी। जनता में जबरदस्त एंटी इनकम्बेंसी की लहर देखने को मिली है। पिछले दस साल में जिस प्रकार से जुमलेबाजी की सरकार चलाई गई उसके कारण जनता त्रस्त हो गई थी। तो तय है कि अब की बार देश में इंडिया गठबंधन की सरकार बनेगी।
छत्तीसगढ़ में 11 की 11 लोकसभा जीतेंगे। माननीय विष्णुदेव साय जी का सुशासन, मोदी की गारंटी और डबल इंजन की सरकार ने पचपन हजार करोड़ से ज्यादा की राशि विगत पांच महीनों में छत्तीसगढ़ प्रदेश में मतदाताओं को जो वादा किया था वो निभाते हुए उनके बैंक अकाउंट में भेज दी है। सुरक्षा की नई दिशा में प्रदेश और देश आगे बढ़ रहा है। हम छत्तीसगढ़ की 11 की 11 सीटें और अभी हम लोग झारखंड में काम कर रहे हैं, छत्तीसगढ़ के नेता, यहां भी निश्चित रूप से 14 में 14 सीटें हम जीतेंगे।
अब किसके दावे में कितना दम है ये नतीजों के बाद ही पता चलेगा, लेकिन बात अगर इस बार हुई वोटिंग की करें तो 2024 के चुनाव में जनता ने वोटिंग में ज्यादा इंटरेस्ट ना दिखाते हुए मात्र छियासठ दशमलव शून्य दो परसेंट वोट डाला, जो लगभग 2019 के बराबर था, जिसका मतलब है कि 2019 और 2024 में वोटिंग प्रतिशत एक जैसा ही रहा। जनता ने किसके हक में वोट किया है ये तो नतीजे आने के बाद 4 जून को ही साफ हो पाएगा और तब पता चलेगा 24 में होगी किसकी सरकार। Bureau report, Zee Media.
रायपुर की जनता 24 के चुनाव में किसका साथ देगी, ये 4 जून को नतीजों के साथ ही साफ हो जाएगा। लेकिन रायपुर लोकसभा सीट पर दशकों से बीजेपी का कब्जा रहा है। चलिए पहले आपको पिछले 2019 के चुनाव के वोट शेयर के बारे में जानकारी दे देते हैं। साल 2019 में हुए लोकसभा चुनावों में रायपुर सीट पर बीजेपी को जीत हासिल हुई थी, जहां बीजेपी ने छियासठ दशमलव शून्य एक फीसदी वोट हासिल किया था और वहीं कांग्रेस का वोट शेयर मात्र पैंतीस दशमलव शून्य सात प्रतिशत था। वहीं बात अगर 2014 लोकसभा चुनावों की करें तो बीजेपी ने 2014 के चुनाव में बावन दशमलव शून्य छह प्रतिशत वोट प्राप्त किए थे, तो कांग्रेस का वोट शेयर अड़तीस दशमलव आठ दो फीसदी था। रायपुर लोकसभा सीट पर पहली बार चुनाव उन्नीस सौ बावन में हुए थे, जिसके बाद शुरुआत में इस सीट पर कांग्रेस का कब्जा था, लेकिन सालों बाद बीजेपी ने इस सीट को अपना गढ़ बना लिया। रायपुर लोकसभा सीट पर आठ बार कांग्रेस, आठ बार बीजेपी और एक बार जनता पार्टी को जीत हासिल हुई है। और हमारे साथ सत्यप्रकाश रायपुर से जुड़ गए हैं, अनिरुद्ध दुबे जी हैं वरिष्ठ पत्रकार और डॉक्टर अनिल द्विवेदी राजनीतिक विश्लेषक हैं, हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं। पहले तो सत्यप्रकाश आपके पास आना चाहूंगी, क्या कहता है अभी का समीकरण, ये तो हम जानेंगे ही, लेकिन अभी जनता का मूड क्या है थोड़ा थोड़ा हम अंदाजा लगाने की जरूर कोशिश करेंगे।
देखिए, रायपुर लोकसभा सीट की ही अगर सिर्फ बात करें तो रायपुर लोकसभा सीट में ये एक लोगों के बीच जो है वो धारणा बनी कि बृजमोहन अग्रवाल चूंकि बड़े कद्दावर नेता हैं, भारतीय जनता पार्टी के आठ बार से विधायक हैं और एक अच्छा दमखम पूरे छत्तीसगढ़ में रखते हैं और उन्हें भारतीय जनता पार्टी ने टिकट ही इसलिए दिया है क्योंकि वो बड़े मार्जिन से जीत सकते हैं। और लोगों में जो धारणा बनी वो यही बनी कि बृजमोहन अग्रवाल इस बार बड़े अंतर से Vikas Upadhyay को हरा देंगे और वो बड़ा अंतर कई लाख में हो सकता है। ये एक धारणा बनी। लेकिन ये धारणा कुछ क्षेत्रों में ये भी बनी कि Vikas Upadhyay चूंकि नए हैं, Vikas Upadhyay एक बार के विधायक हैं, भले विधानसभा चुनाव में हार गए लेकिन यंग हैं, उनके चाहने वाले कहते हैं कि डायनेमिक पर्सनालिटी है और आगे आने वाले भविष्य में वो एक अच्छे नेता बन सकते हैं और ऐसे में उन्हें जिताकर लाया जाना चाहिए और उनका अपना एक जनाधार है और वो जनाधार कहता है कि वो इस बार इस संसदीय क्षेत्र से चुनकर आ सकते हैं। लेकिन जो मैं बताया कि जो धारणा यही बनी बहुतायत में लोगों की कहें कि बृजमोहन अग्रवाल रायपुर लोकसभा सीट से चुनाव निकाल सकते हैं। अब जो हमारे दो राजनीतिक विश्लेषक बैठे हैं इस पे विश्लेषण करेंगे, लेकिन एक बड़ी बात यह भी है कि जिस तरह से यहाँ पे वोटिंग हुई है रायपुर लोकसभा क्षेत्र में, इसके अलावा भी अगर हम छत्तीसगढ़ की बात करें तो दोनों दलों के दावे हैं कि ज्यादा सीटें भाजपा तो ये कह रही है कि ग्यारह सीटें हमें मिलेंगी, कांग्रेस कह रही है कि ज़्यादा सीटें वो जीतेगी, फिगर नहीं कांग्रेस बता रही है।
हम्म
लेकिन जिस तरह से वोटिंग हुआ और वोटिंग प्रतिशत 2019 से बेहतर रहा है अगर पूरे छत्तीसगढ़ के 11 लोकसभा सीटों को देखें तो, तो उस हिसाब से ये अनुमान लग रहा है कि कहीं ना कहीं जो है ये हो सकता है कि किसी दल विशेष को लेकर किसी लोकसभा क्षेत्र पे बेहतर वोट पड़े हों और किसी दल विशेष को लेकर किसी दूसरे लोकसभा क्षेत्र पे बेहतर वोट पड़े हों।
हम्म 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 ठीक।
तो ये तमाम चीजें हो सकती है। कुछ सीटों पे टक्कर भी दिखाई दे रही है, लेकिन रायपुर लोकसभा सीट के लिए धारणा जरूर, जो मैं फिर से कह रहा हूं कि बहुतायत में लोगों की बनी कि यहां से बृजमोहन अग्रवाल जो है वो विधान लोकसभा का चुनाव जीत सकते हैं।
हम्म बिल्कुल, चलिए मैं लौटूंगी अनिरुद्ध दुबे जी और डॉक्टर अनिल जी। पहले तो स्वागत है आप दोनों का ही। और सवाल अनिरुद्ध जी पहले मेरा आपसे रहेगा, कैसे देखते हैं इस बार के चुनावों को, और अगर हम मार्जिन को लेकर बात करें तो क्या कहता है आपके समीकरण?
देखिए क्या है कि इस बार के चुनाव को आप कैसे देखते हैं, बात मैं छत्तीसगढ़ की करना चाहूंगा क्योंकि आज छत्तीसगढ़ पे ही चर्चा है।
हम्म जी।
निश्चित रूप से ये जो लोकसभा चुनाव जो है इस बार का, मैं 2004 के लोकसभा चुनाव को भी देखा, मैंने 2000 जो है नौ के लोकसभा चुनाव को देखा, 2014 के लोकसभा चुनाव को देखा, 2019 के लोकसभा चुनाव को देखा। इस बार जैसे जो है एक मतलब रोचकता थी। मैं ये नहीं कहूंगा कि छत्तीसगढ़ की सभी 11 की 11 सीटों में जो है रोचक प्रसंग सुनने को मिलते रहे होंगे या रोचक क्षण देखने को मिलते रहे होंगे, लेकिन हाँ पांच से छह ऐसी सीटें थी जहां चुनाव जैसा चुनाव हुआ।
हम्म
मैं बात कर लूं राजनांदगांव की, जहां पे संतोष पांडे जी जो है सिटिंग एमपी हैं, उनके खिलाफ पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी उतरे, वहां चुनाव जैसा चुनाव हुआ।
हम्म जी।
हम कोरबा की बात कर लें, वहां पे सिटिंग एमपी जो है कांग्रेस की श्रीमती ज्योत्सना महंत हैं, तो वह सरोज पांडे जी जैसी कद्दावर नेत्री भाजपा की उनके सामने थी। हम बात कर लें कांकेर की, कांकेर में भोजराज नाग जो पूर्व विधायक रहे हैं और धर्मांतरण के खिलाफ उन्होंने जो है लंबी लड़ाई लड़ी, वो बीजेपी से उतरे।
हम्म
फिर कांग्रेस ने बीरेश ठाकुर को उनके सामने उतारा, जो बीरेश ठाकुर पिछला लोकसभा चुनाव 6000 के करीब मतों से ही हारे थे।
हम्म
हम बात कर लें जांजगीर लोकसभा क्षेत्र की, तो वहां पे जो शिव डहरिया जो पूर्व मंत्री रहे कांग्रेस के, वहां पे अच्छी टक्कर देने की स्थिति में ये बात सुनने में आती रही। महासमुंद, मैं छठवें पे फिर महासमुंद की बात कर रहा हूं, तो वहां पे पिछड़े वर्ग की बहुतायत को देखते हुए सीट सामान्य है, लेकिन कांग्रेस ने ताम्रध्वज साहू जी को उतारा और भारतीय जनता पार्टी पहले ही रूप कुमारी चौधरी जो पूर्व विधायक हैं उनकी घोषणा कर चुकी थी, पिछड़ा वर्सेस पिछड़ा हो गया।
हम्म हम्म हम्म
छह सीटें जो है राजनांदगांव, कोरबा, कांकेर, बस्तर, जांजगीर, महासमुंद, वास्तव में यहाँ चुनाव जैसा जो है चुनाव देखते बना।
हम्म
और ये गौर करिए, मैं कहा कि रोचक लोकसभा चुनाव, दुर्ग डिवीजन, दुर्ग एक जो क्षेत्र विशेष है, वहां के चार नेता दूसरी सीटों पर जाके चुनाव लड़े। भूपेश बघेल जी दुर्ग राजनांदगांव से जाकर लड़े, ताम्रध्वज साहू जी दुर्ग वो महासमुंद से जाकर लड़े, सरोज पांडे जी दुर्ग वो जो है वहाँ कोरबा से जाके लड़ी, देवेंद्र यादव दुर्ग वो बिलासपुर से जाकर चुनाव लड़े। इसमें सरोज पांडे जी जो हैं वो बीजेपी से हैं, बाकी तीन नेता जो हैं वो कांग्रेस से हैं। तो कुल मिलाकर जो है बड़ा रोचक क्षण इस बार देखने को रहा।
हम्म, ठीक है, चलिए मैं लौटती हूँ। डॉक्टर अनिल द्विवेदी जी, मैं खास तौर पर आपसे डिटेल में बताने को कहूंगी कि बृजमोहन अग्रवाल और अगर हम कांग्रेस के प्रत्याशी दोनों की टक्कर को देखकर बात करें, क्योंकि अंदाजा ये लगाया जा रहा है कि कड़ी टक्कर है, कुछ भी हो सकता है। आठ बार कांग्रेस रही, आठ बार बीजेपी, और इस बार हो सकता है कि कुछ भी हो जाए, रिजल्ट्स कैसे भी आ सकते हैं, लेकिन एक समीकरण जो होता है वो क्या कहता है?
देखिए कोमल जी, रायपुर लोकसभा पूरे देश में एक चर्चित लोकसभा सीट रही है। पूर्व मंत्री, केंद्रीय विद्या मंत्री विद्याचरण शुक्ल, श्यामाचरण शुक्ल, पुरुषोत्तम कौशिक और ऐसे तमाम नेता यहाँ से चुनाव, रमेश बैस पूर्व केंद्रीय मंत्री रहे, ऐसे नेता यहाँ से चुनाव लड़ते रहे। उन्नीस सौ बावन से लोकसभा सीट अस्तित्व में आई रायपुर की, जिसमें 20 साल 1971 तक कांग्रेस काबिज रही। उसके बाद जो है लगभग 30 साल होने आ गए, अभी बीजेपी का पूरी तरह कब्जा है। अब सवाल ये उठता है कि ये कब्जा क्यों होता जा रहा है, क्यों बीजेपी इतनी गेन कर रही है। अब मैं बताऊं आपको कि अभी कांग्रेस बीजेपी की लीड अठहत्तर हजार हुआ करती थी, आज वो बढ़ करके अभी सुनील सोनी जो पिछला चुनाव 2019 में जीते वो चार लाख अस्सी हजार वोटों से जीते। तो चार लाख अस्सी हजार वोटों से कांग्रेस का हारना, लगातार हारना, ये दर्शाता है कि पार्टी न तो नेतृत्व ढंग से दे पाई, न चेहरा ठीक से दे पाई, न चुनाव लड़ने की स्थिति में रह पाई। कांग्रेस लगातार कमजोर होती चली गई। और मैं यदि इसके महत्व की बात करूं तो बृजमोहन अग्रवाल इस बार बीजेपी से बहुत कद्दावर नेता रहे। मतलब यदि सुंदरलाल पटवा गवर्नमेंट की बात करें तब से वो मंत्री रहे और आज वो छत्तीसगढ़ में पूरे विख्यात हैं, उनके सबसे ज्यादा समर्थक हैं। तो बृजमोहन अग्रवाल जैसे कद्दावर व्यक्ति का, जो मुख्यमंत्री पद का चेहरा भी माने जाते रहे लेकिन बन नहीं पाए दुर्भाग्यवश, अब वो केंद्र में आ रहे हैं, मोदी जी की टीम में आ सकते हैं। तो ये जो एक शून्य विद्याचरण शुक्ल के जाने के बाद था कि छत्तीस रायपुर लोकसभा का डेवलपमेंट लगभग रुक चुका था, बृजमोहन अग्रवाल के आने के बाद यदि वो मंत्री बनते हैं या सांसद भी बनते हैं, और जब ये बनना लगभग तय है, इस बार लगता है उनकी लीड और ज्यादा बढ़ेगी, तो यदि वो सांसद बनते हैं तो रायपुर लोकसभा में एक नए तरीके से बदलाव होंगे डेवलपमेंट को लेकर के।
तो जहां तक कांग्रेस प्रत्याशी की बात है, Vikas Upadhyay कांग्रेस प्रत्याशी है, वो विधानसभा चुनाव पिछली बार हार गए थे। पिछली बार दो बार लगातार विधानसभा चुनाव हारे, एक बार जरूर जीते वो। और अब लोकसभा चुनाव यदि वो हारते हैं तो वो जो राष्ट्रीय स्तर के सचिव हैं कांग्रेस में, कहीं ना कहीं उनके कैरियर पर एक तरह का एक ग्रहण लगेगा, खड़ा होगा कि उनका भविष्य क्या होगा। निश्चित तौर पर यदि वो जीतते हैं तो बहुत बड़ा उलटफेर होगा, उनका कद राष्ट्रीय स्तर पर बढ़ सकता है। लेकिन इसकी संभावना कम लग रही, क्योंकि जिस तरह विधानसभा में बीजेपी छप्पर फाड़ बहुमत से जीती है और जिस तरह से आ, मोदी की गारंटी चली है, फिर मोदी का जादू जिस तरह रायपुर लोकसभा सीट पर चल रहा है, तीस सालों से बीजेपी के हाथ में जिस तरह ये सीट है, उससे देख के ऐसा लगता है कि बृजमोहन की जीत आसान होगी। लीड कितनी होगी ये तो चार जून को पता चलेगा, हाँ। लेकिन मुझे लग रहा है कि रायपुर का किस्मत, रायपुर का भाग्य नए सिरे से जगमगाने की तैयारी में है।
निश्चित तौर पर सत्यप्रकाश, एक बार मैं आपके पास आना चाहूंगी क्योंकि जमीनी हकीकत के तौर पर हम बात करें, आपने ग्राउंड रिपोर्टिंग की और पूरे चुनाव की जो तस्वीरें हैं साझा की हैं, लेकिन एक जनता तक पहुंचने की जो कोशिश होती है, जो कयास लगाए जा रहे हैं वो तो चार जून को पता चल ही जाएंगे, लेकिन जो बदलाव की बात कांग्रेस लगातार कहती आई है वो कितनी सफल होती हुई नजर आई है, ये एक बार मैं जानना चाहूंगी आपसे।
देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं कि चाहे कांग्रेस के प्रत्याशी हो, कांग्रेस पार्टी हो या भारतीय जनता पार्टी की हो, भारतीय जनता पार्टी हो, इन्होंने अपने स्तर पे जितनी मेहनत करनी चाहिए उतनी मेहनत की है। रायपुर लोकसभा क्षेत्र की अगर हम बात करें तो Vikas Upadhyay ने भी बहुत मेहनत की, जबरदस्त तरीके से उन्होंने मेहनत की। ग्रामीण जो इलाके हैं, न सिर्फ शहरी, उन इलाकों को भी टटोलने की कोशिश की, उन इलाकों में भी गांव में जाकर छोटी छोटी सभाएं करने की कोशिश की, रेल से ट्रेन से यात्राएं की उन्होंने छोटी छोटी, उस दौरान लोगों से बातचीत की और ऐसे अलग अलग तरीके से वो लोगों से जुड़ने की कोशिश करते हुए दिखाई दिए। और ये भी मानकर चला जा रहा है कि कुछ ऐसे ग्रामीण अंचल जहां पे विधानसभा चुनाव में भी कांग्रेस पार्टी को बूथवार अगर हम कहें या मंडलवार कहें तो लीड देखने को मिली थी, उन इलाकों में इस बार भी कांग्रेस पार्टी को लीड मिल सकती है। लेकिन ऑल ओवर अगर हम पूरे इस लोकसभा क्षेत्र को देखें तो शहरी वर्ग और ग्रामीण वर्ग दोनों मिला ले तो बृजमोहन अग्रवाल का प्रभाव ज्यादा नजर आ रहा है। क्या उस प्रभाव को तोड़ने में Vikas Upadhyay सफल होंगे? क्योंकि बहुत सारे हमने वोटर से बात की, बहुत सारे वोटर साइलेंट भी रहते हैं। किसी वोटर के मन में किसी एक वादे का प्रभाव है, किसी एक पार्टी का प्रभाव है, तो किसी वोटर के मन में किसी एक वादे या जो वादा निभा लिया गया है सरकार में आने के बाद भाजपा की ओर से, उन वादों का प्रभाव है। तो ये क्या बृजमोहन अग्रवाल उस औरे, बृजमोहन अग्रवाल के उस औरे को, राजनीतिक औरे को Vikas Upadhyay तोड़ पाएंगे? अगर ऐसा होता है तो बहुत दिलचस्प होगा, बहुत बड़ा उलटफेर राजनीति में माना जाएगा इसे, लेकिन इसकी संभावना कम नजर आ रही है, क्योंकि ग्राउंड पे जब हम उतर के देखते हैं तो बहुतायत में ऐसे लोग मिलते हैं जो बृजमोहन अग्रवाल के समर्थक नहीं है सिर्फ, बल्कि उन्हें पहले से जानते रहे और अगर उन्होंने कम कोशिशें भी की है, हालांकि उन्होंने की नहीं है, बहुत कोशिश की है लोगों तक पहुंचने की, लोगों को भाजपा से खुद से जोड़ने की, तो ऐसी स्थिति में इसीलिए कहा जा रहा है कि हो सकता है बृजमोहन अग्रवाल भारी पड़े और ये भारी पड़ने का जो आंकड़ा है वो बड़ा हो सकता है।
निश्चित तौर पर। चलिए लौटूंगी अनिरुद्ध जी, बात करेंगे हम लोकसभा चुनाव वर्सेस विधानसभा चुनाव, क्योंकि कांग्रेस से जब भी बातचीत हुई है या किसी भी डिबेट में अगर कांग्रेस के पत्र वरिष्ठ नेता या कोई भी अगर प्रवक्ता बैठे हैं तो उनका ये कहना कि विधानसभा चुनावों के मुद्दे अलग होते हैं, लोकसभा चुनावों के मुद्दे अलग होते हैं, इसीलिए हम कंपेयर नहीं कर सकते हैं विधानसभा चुनाव और लोकसभा चुनाव की वोटिंग को। कितना आप इससे इत्तेफाक रखते हैं?
निश्चित रूप से बिल्कुल, मैं इस बात से पूरी तरह इत्तेफाक रखता हूं, क्योंकि 2018 का जो चुनाव था उसमें कांग्रेस जो है अड़सठ सीटों के साथ, मतलब इतनी वृहद सीटों के साथ सत्ता में आई थी। अकल्पनीय माना गया था कि अड़सठ सीटों के साथ छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार बनी। फिर ये एक हवा हुई, ये बातें हुई कि पता नहीं अब इस लोकसभा चुनाव में क्या होगा। लोकसभा चुनाव भी सामने आया, जितने सिटिंग एमपी थे, भारतीय जनता पार्टी के जो दिल्ली के नेता थे, उन्होंने बहुत नाराजगी में सारे चेहरे बदल डाले, पूरे घर के बल्ब बदल डाले। उसके बाद स्थिति ये हुई कि लोकसभा चुनाव में राष्ट्रवाद, मोदी जी जब आए, जो उन्होंने सभाएं ली, तो वहां पे राष्ट्रवाद का नारा जो है इस तरह काम किया, और भी कुछ चीजें काम की होंगी, मैं ये नहीं कहता कि एक नारे पे जो है पूरी जो है चीजें बदल जाती है, लेकिन नतीजा क्या रहा, ग्यारह में से नौ सीटें भारतीय जनता पार्टी के खाते में गई और दो सीटें जो हैं कांग्रेस के खाते में गई। कहां देखिए विधानसभा चुनाव में नब्बे में अड़सठ और कहां लोकसभा चुनाव में
सर आपसे रिक्वेस्ट है, माफी चाहूंगी, जवाब को जल्द पूरा कीजिएगा। एक छोटी सी टिप्पणी मैं डॉक्टर अनिल जी से भी लूंगी, आप 20 सेकंड में प्लीज जवाब पूरा कीजिएगा। जी अनिरुद्ध जी।
जी बीस सेकंड में जी बीस सेकंड में रायपुर लोक रायपुर क्षेत्र की जो आप बात कर रही हैं, तो मैं रायपुर क्षेत्र की बात कह, कर, करूंगा।
जी
एक चर्चा चली थी कि बृजमोहन अग्रवाल जी के सामने भूपेश बघेल जी जैसा कद्दावर नेता होना चाहिए था, तब ये चुनाव रायपुर जैसी सीट पर पूरे देश की दृष्टि होती। और देखिए राजधानी में हम लोग बैठे हैं और कहीं रायपुर की और एक रायगढ़ सीट है उसकी कहीं कोई चर्चा नहीं थी। मतलब ये कि जब उम्मीदवार वो बहुत पहले डिक्लेयर हो गए तो Vikas Upadhyay जो कांग्रेस के थे, वहां पे स्थिति कुछ सिचुएशन कुछ ऐसी थी कि ऐसा लग रहा था कि वो दिन काट रहे हो। कभी रायपुर से ट्रेन में बैठ के चुनाव प्रचार करने भाटापारा जाते थे, कभी वो बैलगाड़ी में घूम रहे होते थे। तो ये जो है ये दृश्य परिदृश्य सामने आया और कुछ हवा भी उड़ा दी गई कि Vikas Upadhyay लड़ने के मूड में नहीं है, नाम वापस ले सकते हैं। हालांकि उनका खंडन हुआ, लेकिन इस हवा ने भी कहीं ना कहीं उनको जो है चोट पहुंचाई होगी।
बिल्कुल, ये तो काफी तस्वीरें आई थी सामने। मैं लौटूंगी। डॉक्टर अनिल जी, दल बदल का जो सिलसिला जारी रहा था उसको लेकर कितना असर रहेगा?
जी
आप प्लीज 20 सेकंड में जवाब दीजिएगा।
नहीं, मुझे लगता है रायपुर में उतना फर्क नहीं पड़ेगा। रायपुर लोकसभा सीट में बहुत ज्यादा दल बदल वाला मामला नहीं था, बाकी सीटों पर जरूर रहा है, लेकिन रायपुर लोकसभा सीट में आप देखिए 20 लाख से ज्यादा आबादी है और 8 विधानसभा हैं, उनमें से 7 बीजेपी के पास है, एक कांग्रेस के पास है। फिर मोदी की गारंटी चली, फिर दोनों राजनीतिक दलों ने जो फ्री बीज दिए लोगों को, जैसे कांग्रेस ने बोला कि हम आठ आ, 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 महीना 1 लाख रुपए सालाना देंगे और बीजेपी ने कहा कि हम महतारी वंदन योजना 1000 रुपए महिलाओं के खाते में डालेंगे। इसका बड़ा प्रभाव दिखाई दिया। कांग्रेस का वादा, कांग्रेस का ये दावा आने के बाद लाइनें लगी हैं कांग्रेस के पास फॉर्म भरने के लिए। तो ये जो देश की आधी आबादी है, महिलाओं की जो आबादी है, ये थोड़ा अट्रैक्शन कांग्रेस की तरफ जरूर हुआ है। और दूसरी महत्वपूर्ण बात यह भी है कि 4 से 5 प्रतिशत का मतदान इस बार रायपुर लोकसभा सीट पर कम है। तो मुझे लगता है इसका बहुत बड़ा फर्क नहीं पड़ता है कि जब आप लगभग साढ़े चार पांच लाख से बीजेपी जीत रही थी पिछला चुनाव, तो इस बार ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि मोदी की गारंटी भी है। फिर बीजेपी की जो राज्य सरकार है उसने 1000 रुपए महिलाओं को देना शुरू किया, 75 लाख महिलाओं को दे रही है 1 लाख रुपए, 1000 रुपए।
ठीक है,
और कांग्रेस ने जो वादा किया था फ्री गैस देने का या सब्सिडी देने का, वो वादा उन्होंने 2018 में पूरा नहीं किया। तो जनता का जो विश्वास है वो कहीं ना कहीं बीजेपी के प्रति थोड़ा ज्यादा है, पर फिर भी।
कुल मिलाकर बिल्कुल जनता बिल्कुल जनता काफी स्मार्ट हो चुकी है और मुद्दों को बखूबी समझती है और ऐसे में सोच समझकर ही मतदान किया गया है। चार जून को पता चली जाएगा कि कौन जीत रहा है। बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए और ये तथ्य बारीकी से साझा करने के लिए। और चलिए चार जून को ये फिलहाल साफ हो जाएगा कि कौन जीत रहा है, तस्वीरें साफ हो ही जाएंगी कि मतदाताओं ने अपने मत अधिकार का उपयोग करके आशीर्वाद किसको दिया है। फिलहाल।